पूर्व में यहां से कई दिगज राजनेता चुनाव जीते हैं इस सीट पर छट्थे चरण में बारह मई को मतदान है आईए जानते हैं महराज गंज लोगसभा के बारे में सारन और सिवान जीले में फैला महराज गंज लोगसभा छेत्र को बिहार का दुसरा चीतोड़ गड़ भी कहा जाता है इस लोगसभा छेत्र के अंतरगप छो बिधान सभा सीटे आती है जिनमें गोरिया कोठी, महराज गंज, एकमा, मांजी, बनियापूर और तराया है इनमें दो बिधान सभा सीवान में तो चार सारन जीले में है 2014 में महराज गंज से भाजपा के जनारधन सी सिगरिवाल ने राज़त के प्रभुनाज सीग को हराया था वहीं तीसरे नमबर पर यहां से जद्यू के मनोरंजन सी उर्फ धूमल सी ही थे इस बार भाजपा ने फिर जनारधन सी सिगरिवाल को टिकट दिया है वहीं राजत से प्रभुनाज सींग के बेटे ररधीर सींग चुनावी मैदान में है महराज गंज लोक सबाचेतर 1957 में बना पहले चुनाव में कॉंग्रेस के महेंद रनाज सींग सांसत चुने गए यहां सबसे ज्यादा आबादी राजपूतो की है दूसरे अस्थान पर भुमिहार है पूर्व परधान मंत्री चंदर सेखर यहां से 1989 में रिकॉर्ड मतों से चुनाव जीते थे उनके इस ठीपा देने के बाद राम बहादूर सीं सांसत चुने गए यहां से चार बार बाहु बली छवी वाले प्रभुनात सी सांसत रहे हैं एक बार स्वर्गिये उमा संकर सी भी सांसत बने इसी लोग सबाच्छेत्र के अंतरगत दोजार सोरह में मसरक प्रखंड के नौ स्रीजित प्रात्मिक बिद्याले गंडामन में 27 मिट्डे मिल खाने से 23 बच्चों की मौत हो गई थी इस मामले में बिद्याले की परधाना ध्यापिका मीना देवी को छपरा कोट ने 2000 सुरह में आज इवन करवास की सजा सुनाई थी महराज गंज से सांसत जनारदन सी सिगरिवाल ने यहां पाच साल में 2332 योजनाव को मंजूरी दिलाई है मसरक से महराज गंज नई रेलवेलाइन की सौगात मिली है लेकिन यहां का सबसे बड़ा जों की मुद्दा है महराज गंज को जीला बनाने की मांग है इसके लिए कई बार आंदोलन भी हुए है यहां अनुमंदल अस्पताल है लेकिन बेहतर चिकित्सा के लिए लोगों को आज भी बाहर जाना पड़ता है यहां छेत्र राजधानी पटना से करीब 127 किलोमीटर दूर है जबकि दिल्ली से इस छेत्र की दूरी 987 किलोमीटर है यह उतर परदेश की सीमा से सटाई लाखा है महराज गण एक तरफ गोपाल गण जीले से भी घीरा हुआ है लंबे समय तक यह सीट कॉंग्रेस और फिर जनता दल का मजबूत गढ़ बना रहा आरजेडी के उमिद्वार्गियां से दो बार चुनाव जीते हैं राजपुत बहुल इस सीट पर मुस्लिम यादो समिकरन का खेल बना और बिगार सकता है इस सीट पर राजपुत समुदाय से आने वाले बाहुम अलिनेता प्रभुनात सींग की अच्छी पकड मारी जाती है प्रभुनात पहले जनता दल फिर समता पाटी और बाद में राजप के टिकट परियासे सांसत चुने गए लेकिन 2014 के मोदी लहर में बीजेपी उमिद्वार के सामने मात खा गए इस बार वे चुनाव नहीं लड़ रहे हैं क्योंकि हत्या के एक मामले में उन्हें उम्रकैद की सजा हो गई है उनके अस्थान पर उनके बेटे रडधीर सी महागट मंदन की तरफ से राजप के टिकट पर चुनावी मैदान में है वहीं अगर बात करें कि इस सीट की गुना भाग की तो महराजगर लोग सवाच्छेतर में मतदाताओं की कुल संख्या 13,12,219 है सारत परमंडल के अंतरगत पढ़ने वाले इस सीट पर पूर्व के बरसों में सियासत दिल्चस्प रही है 1996 से ही यह सीट जनता दल्यू यानि जद्यू के खाते में रही है 1996 से 2009 तर चार बार जद्यू यह सीट जीती है केवल एक बार 2009 में उसे पराजय का सामना करना पड़ा था 1989 में चंद्रसेखर ने महराज गंज वो बलिया से चुनाव लड़ा था वे दोनों जगहों से जीते थे मगर उन्होंने महराज गंज सीट छोड़ कर बलिया अपने पास रखा था इस दवरान वे परधान मंत्री भी बने 2014 के आम चुनाव ने जब भाजपा और जद्यू ने अलग-अलग चुनाव लड़ा तब मोधी लहर में इस सीट से भाजपा के जनारदन सी सिग्रिवाल विजेता रहे पुराने आकड़ों पर नजर दाले तो 1962 में कॉंग्रेस के किरिशना कान सी सांसर बने 1967 में MPC और 1971 में रामदेव सी इस सीट से चुनाव जीत कर लोग सभा पूचे इसके बाद 1990 और 1984 में कॉंग्रेस के कृषन परतापसी के हाथ जीत लगी और 1989 और 1991 की चुनाव में जनता दल के उमिद्वार इस सीट से जीते 1996 में समता पार्टी के राम बहादूर सी यहां से सांसर बने 1998 में समता पार्टी के टिकट पर बाहू बली प्रभुनाज सी यहां से चुनाव जीतने में काम्याब रहे इसके बाद वे लागातार दो और चुनाव 1999 और 2004 में जेडिव के टिकट पर जीते रहे लेकिन 2009 में उनके जीतने का सिलसिला रुका उस चुनाव में जेडिव के प्रभुनाज सी को आरजेडी के उमा संकर्सी ने हरा दिया 2013 में उमा संकर्सी के निधन के बाद महराजगन सीट पर उप चुनाव हुआ इस बार प्रभुनाज सी पाला बदल कर आरजेडी के खेमे में आ चुके थे उप चुनाव जीतने में प्रभुनाक्सी सफल रहे अगर बात 2015 के बिधान सबा चुनाव की करे तो बर्स 2015 के बिहार बिधान सबा चुनाव में महराजगन लोग सबा छेतर के 6 सीटों में से 3 पर RJD, 2 पर जद्दिव और 1 सीट पर कॉंग्रेस ने जीत हासिल की सिवान में परने वाली गोरिया कोठी सीट RJD ने तो महराजगन सीट जेडिव ने जीती जबकि सारंजीले में परने वाली एकमा सीट से जद्दिव मांजी के कांग्रेस बनियापूर और तरया से राज़त उमिद्वार की जीत हुई प्रभुनाज सीग के जद्दिव छोर RJD में जादे के कारण जद्दिव को इस इलाके में काफी नुक्सान उठाना पड़ा 2014 में हुए इस लोगसवाचुनाव में महराजगन सीट से BJP के जनार्दन सी इस्तिगरिवाल को 3,20,753 वोट मिले थे जबकि राज़त के प्रभुनाज सीग को 2,82,333 वोट मिले थे तीसरे नंबर पर रहे जद्दिव के मनोरंजन सीग उफ धूमल सीग को 1,49,483 वोट मिले छेत्र की सियासर्ट से जुड़ी अहम जनकारी के बारे में अब हम बात करेंगे तो सारन और सिवान जीले देश में रेल रोड कनेक्टिवीटी के लिहाज से काफी अहम जगा परिस्थित है पुर्वी और पस्थिमी भारत को जोडने वाली रेल लाइन हो या फिर दूर दक्षिन के राजियों तक यहां से सीधी रेलवे लाइन जाती है सारन से लालू यादो लागतार संसदिये चुनाव जीतते रहे लालू के रेल मंत्री रहते इस इलाके को लागातार त्रेनू की सोगात मिलते रही साथ ही मदवडा में रेल चका फैक्टरी भी लगी बिरिटिस सासन के खिलाप अंदोलनों में भी इस इलाके का अस्थान अगरड़ी रहा था हाला कि रोजगार की खोज में पलाइन इस इलाके की एक बहुत बड़ी समस्या है इस बार महराजगन में मुख्य मुकाबला एंडिये और महागट बंदन के बीचे दोनों और से परचार में पूरी ताकत जोग दी गई है इस्टार परचार करने आ रहे हैं महराजगन से कौन बनेगा सांसद इसका फैसला 12 माई को होने वाले चुनाव के बाद 13 माई को मतगन्ना में ही असपश्ट हो पाएगा वहीं आपका मत ये निरनाएक फैसला करेंगे अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे आगे सेयर कीजिए लाइक कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और फेस्बूक पर देख रहे हैं तो वहाँ भी लाइक कीजिए धन्यवाद